आज का टॉपिक मोस्ट इंपोर्टेंट होगा, मोस्ट इंपोर्टेंट वेरी वेरी इंपोर्टेंट है। देखिएगा number series, number series, number series, number system का एक पार्ट है, संख्या पद्धति का ऐड करने के लिए आता है नंबर सीरीज। ये जो टॉपिक है ये तीन नंबर पे बेस है। ये कितने नंबर पे बेस है? तीन नंबर पे बेस है। पहला जो नंबर है वो है प्राकृत संख्या, और ये सब चीजें साथ ही लिखते जाएंगे, छोटी छोटी चीजें हैं। प्राकृत संख्या, नेचुरल नंबर। प्राकृत संख्या को धनात्मक पूर्णांक भी कहा जाता है। प्राकृत संख्या को धनात्मक पूर्णांक भी कहते हैं, पॉजिटिव इंटीजर्स। मैथ में थोड़ा मैथ की जो शब्दावली है, जो vocabulary है, उसको भी आपको समझना है। कभी कल प्राकृत संख्या दे देगा, कभी कल क्या दे देगा, धनात्मक पूर्णांक देगा। और जो हिंदी वाले बच्चे हैं, पढ़िए आप हिंदी में ही, लेकिन शब्दावली को इंग्लिश में भी सीख लीजिए। नेचुरल नंबर और पॉजिटिव इंटीजर सेम है। तो आप जानते भी होंगे नेचुरल नंबर किसे कहा जाता है, गिनती की जाने वाली संख्या को। Counting numbers are called natural number. तो काउंटिंग कहां से करते हैं, one two three dot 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 infinity तक। दूसरा जो नंबर होता है वो होता है सम संख्या, इवन नंबर, ठीक है। दूसरा जो होता है क्या होता है, इवन नंबर। क्लियर है? इवन नंबर किससे, किसको कहते हैं, जो संख्या दो से डिवाइड करता है। अब यहां पे फोकस कीजिए, उसको बाद में चर्चा करेंगे। सम संख्या, इवन नंबर, ठीक है ना। इवन नंबर किसे कहा जाता है, जो संख्या दो से कट जाए, that number which is divided by two. कहां से, दो चार छह डॉट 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 इन्फिनिटिव तक। जीरो कभी भी नेचुरल नंबर नहीं होता है। जीरो जो होती है वो होल नंबर होता है, पूर्ण संख्या होती है, ठीक है। हाँ, धीरे धीरे सब कुछ सीखेंगे। और तीसरी जो संख्या होती है वो होती है विषम संख्या, ऑड नंबर। अच्छा, कभी कभी ना विषम संख्या के बदला में आपको विषम पूर्णांक भी दे देगा, ये ध्यान रखिएगा। जैसे इवन नंबर बोल दिया या इवन इंटीजर्स बोल दिया, ऑड नंबर बोल दिया कभी कभार, या क्या बोल दिया, ऑड इंटीजर्स बोल दिया, विषम संख्या बोल दिया या क्या बोल दिया, विषम पूर्णांक बोल दिया। एक ही चीज है, ये सब थोड़ा आप कॉमन सेंस तेज रखना। तो विषम संख्या किसे कहते हैं, ऑड नंबर, जो संख्या दो से न कटे, that number which is not divided by two, one three five seven dot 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 infinity तक, ठीक है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास होगी, एकदम ध्यान से समझिएगा। जीरो से उठाएंगे एकदम टॉप तक ले चलेंगे, बेस्टम बेस्ट, हार्ड से हार्ड क्वेश्चन बन जाएगा आपसे, फुल टॉपिक होगा और थोड़ा टाइम लगेगा आज, पेशेंस रखना है, ठीक है। Half knowledge is a very dangerous thing. पढ़ते हैं तो मन लगा के पढ़िए, वरना छोड़ दीजिए। आज के डेट में आधे अधूरे ज्ञान का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। उससे नौकरी नहीं मिलने वाली है और उससे आपके मन में एक सम्मान जागेगा। कल आने वाले समय में कहीं प्राइवेट में जॉब करना पड़े, पढ़े लिखे होंगे तो आत्मसम्मान को ठेस पहुंचेगी। इसलिए पढ़ते हैं तो मन लगा के पढ़िए, नहीं तो इसको छोड़ करके कोई अपना धंधा पानी शुरू कीजिए।
वो भी कल दो चार पाँच साल में तो ग्रो तो कर जाएगा, ठीक है। हाँ, लेकिन इसके लिए अगर आए हैं तो पूरा जी जान लगा दीजिए, छः महीना साल भर दो साल, जब तक नहीं मिलती है नौकरी तब तक आप लगे रहिए इसमें। हाँ, मेहनत करेंगे ईमानदारी से तो जरूर रंग लाती है। तो ये टॉपिक जो है, ये टॉपिक कितने नंबर पे बेस है? तीन नंबर पे। मैंने कितनी बार चर्चा की है कि मैथ में कुल कितनी प्रकार की संख्याएं होती है? बाईस प्रकार की, twenty two types of numbers in the world of mathematics. Math में बाईस प्रकार की संख्या पाई जाती है, लेकिन उन बाईस में सीरीज कितने की बनती है? तो मात्र तीन की बनती है। कितने की बनती है सीरीज? मात्र तीन की। सीरीज का मतलब, सीरीज का मतलब होता है ऐसे दो लगातार पद जिसके बीच का गैपिंग क्या हो, सेम हो। It's a very very important, इसका आगे बहुत काम है, ठीक है। सीरीज किसे बोलेंगे? कि दो लगातार पदों का अंतर, the difference between two consecutive terms is always same. दो लगातार पदों का अंतर अगर सेम है तो उसे क्या बोलते हैं? सीरीज बोलते हैं। देखिए इसके बीच का गैपिंग कितना है? वन वन, ये क्या है? सीरीज है। इसके बीच का गैपिंग कितना है? दो दो का गैपिंग है, तो ये क्या है? सीरीज है। इसके बीच का गैपिंग कितना है? दो दो का गैपिंग है, तो ये क्या है? सीरीज है। पूरे मैथ में बाईस प्रकार की संख्या होती है, लेकिन बाईस में सिर्फ यही तीन नंबर है जो सीरीज बनाती है। क्या बनाती है? सीरीज बनाती है। और चौथी कोई संख्या नहीं होती है जिसकी सीरीज बनती है, ये आपको माथा में फिट कर लेना है। चौथी कोई संख्या नहीं होती है जिसकी सीरीज बनती है। तो आप कहोगे सर कि फिर ये क्या है? मान लीजिए आपको मैं दे रहा हूं यहाँ पर डेमो के तौर पर, सर ये क्या है? Five plus ten plus fifteen plus dot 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 fifty तक, इसके बीच का भी तो गैपिंग सेम है पांच पांच का, तो फिर ये क्या है? ये किसी नंबर की सीरीज नहीं है। जैसे ही आप इसमें फाइव कॉमन ले लेंगे तो अंदर में क्या आ जाएगा? फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, डॉट डॉट डॉट, यहां कितना आ जाएगा? टेन। इसे जानते हैं क्या बोलते हैं? प्राकृतिक संख्या के पांच का गुणज, ठीक है, multiple of five of natural number. ये आगे आप सीखेंगे। आपको माथा में सिर्फ ये फिट करना है कि सीरीज कितने की होती है? मात्र तीन नंबर की होती है, नेचुरल, इवन और ऑड। बाकी जो भी आएगा टर्म ऐसा अगर आए, ये सीरीज नहीं होती है। आप जैसे ही कॉमन लेंगे अंदर में कोई ना कोई इन तीनों में से एक नंबर का सीरीज अंदर बैठ जाएगा। तो सीरीज कितने होती है? तीन। तो आज का टॉपिक जो है इसी तीन नंबर पे बेस है आपका, ठीक है। बाकी संख्या आप धीरे धीरे आगे सीखते चले जाएंगे। तो पहला क्या है? प्राकृतिक संख्या, नेचुरल नंबर। पहले नेचुरल नंबर से क्लियर करते हैं, ठीक है। देखिए नेचुरल नंबर से, प्राकृतिक संख्या से नॉर्मली तीन टाइप के सीरीज बनते हैं। कितने टाइप के? नॉर्मली तीन। एकदम समझते जाना, ध्यान से एक चीज देखते जाना और नोट करते जाना, ठीक है। जब भी मैथ पढ़ते हैं, कैसे भी पढ़ते हैं, देखते भी हैं, तो हमेशा कॉपी कलम साथ में रखिए। बिना वर्कशॉप का मैथ अधूरा माना जाता है। सेम इंग्लिश में भी यही हाल है। जब भी आप पढ़ते हैं कॉपी कलम साथ रखिए, ठीक है। तो नॉर्मली प्राकृतिक संख्या में कितने सीरीज होंगे? तीन।
One plus two plus three plus dot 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 n तक। नेचुरल नंबर का प्राकृतिक संख्या का ये सिंपल सीरीज है, ठीक है। One plus two plus three plus dot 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 n तक। इसका जो फॉर्मूला होता है, या आप ट्रिक कहिए, कॉन्सेप्ट के, ये जो होता है n into n plus one upon में टू, ये पहला। अब दूसरा, नेचुरल नंबर के तीन सीरीज होते हैं। पहला क्या था? सिंपल। अब इसका क्या होता है? Square, one square, two square, three square, dot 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 n तक का स्क्वायर। ये प्राकृतिक संख्या का क्या है? सिंपल सीरीज था पहला, और ये दूसरा क्या है? स्क्वायर सीरीज बोलते हैं इसको, ठीक है। जब भी आपको स्क्वायर सीरीज निकालना हो तो आप कैसे निकालोगे? देखो यहाँ पे जो n into n plus one लिए है ना, यही लीजिए आप सेम यहाँ पर n into n plus one, और इसको टू एन प्लस वन से मल्टीप्लाई कर देना, टू एन प्लस वन से मल्टीप्लाई कर देना, ठीक है। और आपको ध्यान रखना है, जब भी कभी आप किसी के स्क्वायर का सीरीज निकालोगे, किसी भी का भी स्क्वायर का सीरीज निकालोगे, तो नीचे में आपको सिक्स डाल देना, ठीक है, स्क्वायर की सीरीज। अब तीसरा क्या बचा? क्यूब का सीरीज, ठीक है। वन का क्यूब, टू का क्यूब, थ्री का cube, dot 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 n तक का क्यूब। जब भी आपको नेचुरल नंबर का क्यूब सीरीज निकालना हो तो आप क्या करोगे, यही सिंपल उठाओगे, सब यहीं से कनेक्ट कर रहा हूं, ध्यान से देखते जाना। आप यही सिंपल वाला उठा लो, ये उठाओ यहाँ पे, यहाँ रखो n into n plus one upon में टू, वही रख लिए सिंपल वाला। और जब भी आपको क्यूब निकालना हो तो इस पूरे का आप होल स्क्वायर कर देना, इस पूरे का क्या करना है, होल स्क्वायर कर देना। अब यहाँ पे n जो मैंने लिखा है, यहाँ पे n जो है तीनों में n क्या है, लास्ट नंबर, अंतिम संख्या, लास्ट नंबर ये, यहाँ n जो रहेगा, दस रहे, बारह रहे, पंद्रह रहे, बीस रहे, वो आपको रख देना है इसमें n का वैल्यू, अपने आप आंसर आपको दो चार पांच सेकंड में निकल जाए। आई बात समझ में? पहले आप इसको लिखिए, अब मैं क्वेश्चन से क्लियर करता हूं इसको। ये जो टॉपिक है, या तो आप नाइन्थ में पढ़े होंगे या टेंथ में पढ़े होंगे। कुछ बच्चे मान लीजिए इलेवेंथ ट्वेल्थ में, जैसे उत्तराखंड वगैरह समय वहाँ इलेवेंथ में भी देता है, जहाँ भी आप पढ़े होंगे तो नाइन्थ टेंथ तक में जिस क्लास में पढ़े होंगे वहाँ अपना अधूरा दिया रहता है, ये पूरा टॉपिक नहीं रहता है। आज आप इसको पूरा पढ़ेंगे क्योंकि आप कंपटीशन की तैयारी करने के लिए आए ना, हाँ, तो एकेडमिक में ये थोड़ा बहुत रहता है। और वहां पे एक चीज मैं और बताता हूं, अगर आपको याद होगा या कंफ्यूज करते होंगे तो वहां पर ना एन का वैल्यू अलग अलग होता है। कभी आपको दे देगा एन, एन प्लस वन, है ना, कभी दे देगा, अगर किसी को याद आ रहा होगा तो, या पढ़े होंगे तो आपको लगता होगा क्या वो गलत है क्या, नहीं नहीं, गलत कुछ भी नहीं था। मैं आपको ये निकाल के दे दिया हूं कि हर हाल में एन यहां पे क्या लेना है, लास्ट नंबर। ये आपकी सुविधा के लिए है, ये मैं आपको दे दिया अपनी तरफ से। बुक वगैरह में देखोगे तो अलग अलग रहता है, कभी रहेगा एन बराबर लास्ट नंबर अपॉन में टू, कभी रहेगा लास्ट नंबर प्लस वन, अलग अलग चीज होती है ना, तो आप कंफ्यूजिंग नहीं करें, इसलिए मैं एन आपको क्या निकाल दिया हूं, लास्ट नंबर।
लेना, ठीक है। अब जैसे देखिए क्वेश्चन है, मैं यहाँ पे क्वेश्चन लिखता हूँ एक, one plus two plus three plus dot dot dot, मान लीजिए टेन तक दिया और आपको कह रहा है सॉल्व करने के लिए। पहला question one plus two plus three plus dot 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 ten तक आपको कह रहा है इसका सॉल्व कीजिए कितना होगा। तो एक तरीका तो ये है कि वन से लेकर के टेन तक को लिख करके ऐड कर सकते हैं, एक ऐसे भी कर सकते हैं ना कि एक से लेकर के दस तक को आप जोड़ दीजिए, one plus two plus three plus four plus five plus six plus seven plus eight plus nine plus ten, आप जोड़ दीजिए, दस नौ उन्नीस, उन्नीस आठ सत्ताईस, सत्ताईस सात चौंतीस, छः चालीस, चार पैंतालीस, चार उनचास, तीन बावन, दो चौवन, एक पचपन, आंसर निकल गया आपका आंसर पचपन, फिफ्टी फाइव। लेकिन दस तक था तब ना आपने जोड़ दिया, आ यहाँ पचास तक हो, सौ तक हो, पाँच सौ तक हो, तो आप ऐसे नहीं कर पाएंगे। ये तरीका सिर्फ मैंने समझाने के लिए किया, ऐसा मत करना कभी, ठीक है। आप बनाएंगे किससे, ये जो बनाया गया है। अब देखिए यहाँ पे एन क्या है, यहाँ पे टेन, लास्ट नंबर कितना है एन, टेन। आप यहाँ पे टेन रख दो इस वाले फॉर्मूले में, तो यहाँ रखो टेन, तो टेन ब्रैकेट का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई टेन प्लस वन, कितना हो गया इलेवन अपॉन में टू, देखिए कितना तेईस निकल गया, ग्यारह पंचे पचपन। आई बात समझ में, क्लियर है, कंप्लीट, देख लीजिए क्लियर है ना। अब जैसे मैं एक क्वेश्चन दिया, अपना देखते जाइएगा, जिसमें नेक्स्ट क्वेश्चन लिख रहा हूं, one plus two plus three plus dot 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 sixty तक आपको कह रहा है सॉल्व करने के लिए, इसका सॉल्व करना है तो क्या करोगे आप, एन क्या लोगे, डायरेक्ट सिक्सटी, डायरेक्ट लो एन सिक्सटी या डायरेक्ट रखो। फार्मूला क्या लिखा था, N into N plus one, तो sixty into sixty one upon में टू, काट दीजिए, कैलकुलेशन अच्छा रखिए, अठारह सौ तीस डायरेक्ट एन रखिए। क्लियर है, कंप्लीट, कोई दिक्कत नहीं ना, देख लीजिए, जहां दिक्कत हो मुझे पूछते जाइए और फटाफट नोट करते जाइए। नेचुरल नंबर में तीन तरह के सीरीज होंगे कॉमनली, समान रूप से, एक सिंपल का आएगा, एक स्क्वायर वाला सीरीज पूछेगा और एक क्यूब वाला सीरीज पूछेगा, ठीक है। क्वेश्चन किसी से ही बना सकता है, इसको क्लियर करूं मैं पूरा, ठीक है। अब मान लीजिए आपको क्वेश्चन दे दिया, देखिए अगला मैं दे रहा हूं, क्वेश्चन दे दिया वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, डॉट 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 ट्वेंटी तक का स्क्वायर, कह रहा है सॉल्व करने के लिए। ये सीरीज किसका है, स्क्वायर वाले का सीरीज है ना, स्क्वायर किसका, नेचुरल नंबर का है, है ना। तो नेचुरल नंबर का क्या फॉर्मूला लिखा था अभी देखो, n into n plus one into two n plus one upon में सिक्स। ये मैं अभी लिख दिया हूं, आप ये बार बार मत लिखना, वहां पे डायरेक्ट सॉल्व किया जाता है। और ये सब बहुत ही इजी क्वेश्चंस हैं, ये कोई मत समझना कि बहुत भयंकर चीज आज आप सीख रहे हैं, नहीं, बहुत ही सामान्य चीज है ये मैथ का, ठीक है। हाँ क्लियर है। तो एन यहाँ क्या ले लोगे, ट्वेंटी, यहाँ ट्वेंटी का वैल्यू आप रख दो। एन क्या लोगे यहाँ पे, ट्वेंटी ले लो, ट्वेंटी ब्रैकेट का मतलब मल्टीप्लाई, ट्वेंटी प्लस वन ट्वेंटी वन, यहाँ क्या हो जाएगा बीस दूनी चालीस, टू एन मतलब क्या मल्टीप्लाई होता है इसके बीच में, चालीस एक इकतालीस अपॉन में सिक्स। अब मैं आपको एक चीज और क्लियर कर देता हूं, इस टॉपिक से जब भी आपको कभी क्वेश्चन पूछे तो आपका आंसर हमेशा होल नंबर में आएगा, ध्यान रखना आप। अगर कहीं क्वेश्चन आपको नहीं कट रहा है तो आप समझ जाना कि कहीं ना कहीं आप मिस्टेक कर गए हो। एक तरीका है पकड़ने का, कहीं एग्जाम में कोई क्वेश्चन नहीं कर, आप यहाँ पे कुछ भी लोगे ना, बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस उनतीस कुछ भी लोगे, यहाँ जो डाटा आएगा वो हंड्रेड परसेंट कट के आएगा, कटेगा ही कटेगा। और ये आप निश्चिंत ही होगे कि यार कुछ भी यहाँ रखा रहेगा तो ये हंड्रेड परसेंट कटेगा ही कटेगा। कभी भी इसका आंसर भिन्न में नहीं आ सकता, फ्रैक्शन में कभी आंसर नहीं आएगा, हमेशा क्या आएगा, होल नंबर में, क्योंकि तीनों संख्याएं कैसी होती है, होल नंबर वाली, है ना। तो यहाँ पर आराम से काटो आप, तीन से तीन दूनी छह, तीन से तीन सत्ते इक्कीस, दो से दस, सॉरी एक्सट्रीमली सॉरी, क्लियर है। तो कितना हो जाएगा अट्ठाईस सौ, क्लियर है। अगर मान लीजिए यहाँ पे सीरीज नोट कर रहे हैं ना, नोट करते जाइएगा। अगर मान लीजिए सीरीज क्यूब की दे दिया, एक क्वेश्चन क्यूब पे भी ले लेते हैं, वन का क्यूब, टू का क्यूब, थ्री का क्यूब, डॉट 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 टेन तक का क्यूब, और कह रहा है सॉल्व कीजिए। नोट कर लिया है ना, ये सॉल्व कीजिए। अब किसकी सीरीज है, क्यूब की, तो क्यूब का क्या फॉर्मूला बताया था, सिंपल वाला लेना है और उसी का क्या करना है, होल स्क्वायर कर देना है। क्यूब का क्या है, सिंपल लीजिए, n into n plus one upon में टू, इसी का क्या करना है, होल स्क्वायर करते हैं। तो एन का रखो, एन कितना रखोगे, टेन, तो टेन इंटू इलेवन अपॉन में टू का होल स्क्वायर, दो से पचपन, पचपन का स्क्वायर। पहला क्वेश्चन में यही सिंपल में दिया था जिसका आंसर दस आया था। अब ये क्या है, क्यूब के फॉर्म में, दस का कितना आया था, पचपन आया था, तो उसी का तो स्क्वायर करना है आपको, क्यूब निकाला है। तो आप याद करो मैं इसकी ट्रिक बताया था, है ना। तो क्या है, पांच का पच्चीस, ये बचा, इसको किससे गुना करेंगे, नेक्स्ट से, पांच छक तीस, इसका आंसर कितना आएगा, तीस, तीस पच्चीस।
क्लियर है? नेचुरल नंबर कंप्लीट आपका, बेसिकली कंप्लीट। अभी बहुत कुछ बाकी है, अभी रुक जाइए, अभी ये सब दाना पानी निकलेगा, अभी खा के आए होंगे तो। अभी तो सिंपल हुआ है, तीन टाइप के सीरीज होते हैं नेचुरल में। तो जैसे तीन टाइप के सीरीज होते हैं नेचुरल नंबर में प्राकृतिक संख्या, वैसे ही अगला क्या है, इवन नंबर, सम संख्या, ऐसे तीन उसके भी होंगे। चलिए अब नेक्स्ट सम संख्या से, इवन नंबर से, पहला two plus four plus six plus dot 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 N तक। जबरदस्त मैं आपको एक ट्रिक बताता हूं, आप एक सेकेंड में निकाल लेंगे। जब भी इवन नंबर की आपको सीरीज का निकालना हो सिंपल वाला, तो आप क्या करना, एन बाई टू कर लेना और यही एन बाई टू अंदर ले लेना, N by two plus one, यही एन बाई टू क्या लेना है अंदर और प्लस वन कर देना है, ठीक है। अगर इसका स्क्वायर फॉर्मेट पूछे, टू का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर प्लस सिक्स का square dot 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 N तक का स्क्वायर, स्क्वायर फॉर्मेट अगर आपको पूछ दे, ठीक है, तो आपको क्या लेना है लगातार, मैं अभी बताया भी था, n into n plus one into n plus two. और आप गौर करो, मैं थोड़ा क्लियर कर देता हूं, नेचुरल नंबर का प्राकृतिक संख्या जो स्क्वायर से निकाले थे वहां क्या लिए थे, n into n plus one into two n plus one, लेकिन यहाँ क्या लेना है, लगातार लेना आपको, n n plus one n plus two, और किसी के स्क्वायर के सीरीज में लास्ट में क्या बताया था नीचे में देने के लिए, सिक्स। इन दोनों ही कंडीशन में एन यहां क्या होगा, लास्ट नंबर, अंतिम संख्या। अब बुक में जो देखेंगे तो सिंपल वाले में वहां एन दिया रहता है एन बाई टू, है ना, तो इसलिए आप कंफ्यूज नहीं करें, वो भी सही है, ये भी सही है, ये आपके लिए ज्यादा बेटर है क्योंकि आपका माइंड कंफ्यूज नहीं करेगा कभी, एन डायरेक्टली लोगे लास्ट नंबर। अब इस पे क्वेश्चन बनाते हैं, देखिए क्वेश्चन दिया टू का two plus four plus six plus dot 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 eighty तक, अरे कितना भी दे दे कोई दिक्कत नहीं है, अस्सी तक। तो डायरेक्ट लो आप, एन कितना रखोगे आप, एट्टी, मैं डायरेक्ट रखूं इसमें, देखो ना एट्टी, एट्टी का हाफ कितना हो गया चालीस, यही आएगा एट्टी का हाफ चालीस, चालीस एक इकतालीस, क्लियर है, कितना आ गया सोलह सौ चालीस। अब ये नहीं कि एग्जामिनेशन हॉल में ऐसे सॉल्व कर रहे हैं इसको, क्वेश्चन देखिए, थोड़ा सा स्माइल दिए, मजा आ गया, क्वेश्चन देखते एग्जामिनेशन में। अब मुंडी उठाए, ऐसे याद किए क्या था फार्मूला, फार्मूला लिखे N by two N by two plus one, formula लिखे। अब खुश बहुत है क्योंकि उसको आ गया है क्वेश्चन। अब देखा एन क्या है एट्टी, तब रखा यहाँ पे एट्टी अपॉन में टू, एट्टी अपॉन में टू प्लस वन, फिर काटा चालीस, फिर यहाँ भी काटा चालीस, अभी भी नहीं रुकेगा, कर्म का जला है, अभी भी रुकेगा नहीं। चालीस, चालीस प्लस वन, अभी भी नहीं रुका, फिर आगे बढ़ेगा चालीस, फिर वो ब्रैकेट तोड़ेगा, फिर लिखेगा इकतालीस, अभी भी नहीं रुका है, फिर अलग से ऐसे बॉक्स बनाएगा। अब इकतालीस और चालीस को गुना करेगा, जीरो का जीरो, जीरो का जीरो, चार एकान चार, चार चौका सोलह, और यहाँ लिखेगा सोलह सौ चालीस। अब वो आराम से ऑप्शन देखे, अच्छा ये अब वो गोला कर रहा है, तब एक हाफी लेगा, मजा आ गया। उसको लगता है ये क्वेश्चन सिर्फ हम ही बनाए हैं। <laughs> ठीक है, तो ये सब जो एटीट्यूड है बाबू, जितनी जल्दी हो सुधार लेना, जीवन में कभी नौकरी नहीं लगेगी, क्योंकि ये बहुत ही तुच्छ श्रेणी का प्रश्न है। इस प्रश्न की कोई औकात नहीं है जो सत्य है, लेकिन आपको पढ़ना पड़ेगा। सुई और तलवार में कभी औकात सुई की कुछ नहीं होती है तलवार के सामने, लेकिन जहां सुई की जरूरत पड़ जाती है वहां तलवार कोई काम का नहीं आएगा। जब इसकी जरूरत पड़ेगी तो यही आपको चाहिए। आई बात समझ में? इसलिए पढ़ना पड़ता है, मैथ कनेक्टेड है, सारी चीजें आपको धरनी पड़ेगी। स्मार्ट सॉल्यूशन रखिए, 75% चीजें माइंड में कैलकुलेट किया जाता है, लिखा नहीं जाता है सब चीजों को वहां पे। ये ओवरली ये सब लिखना है कुछ, इतना सिंपल क्वेश्चन है, इसे पूछ दिया था इसका फायदा उठाओ, सीधी बात है। ठीक है, ये दोनों कंप्लीट हो गया। अगर स्क्वायर वाला फॉर्मेट रहेगा तो क्या करोगे आप, इसमें स्क्वायर वाला फॉर्मेट पे आप इस पे फॉर्मूले पर रख दीजिए, कोई दिक्कत तो नहीं। अब इसका एक बच क्या होगा, आपके मन में आएगा इसका क्यूब क्यों नहीं आया, सिंपल स्क्वायर, और आपके मन में आया क्यूब क्या है। तो अब इसके क्यूब का कोई फॉर्मूला नहीं होता है, कोई सूत्र नहीं होता है, कोई ट्रिक नहीं होती है। आपको जो मैं पढ़ाया हूं अब उसी से दिमाग लगा के इसका क्यूब निकालेंगे। ठीक है, इसको क्लियर करूं ना। चलिए अब मैं क्वेश्चन लिखता हूं डायरेक्ट। अब यहां ध्यान से देखिए, टू का क्यूब, फोर का क्यूब, सिक्स का क्यूब, डॉट डॉट डॉट, टेन तक का क्यूब आपको पूछ दिया है सॉल्व करने के लिए, कितना आएगा। तो एक तो ये है, ये सिंपल दस तक का क्यूब दिया है, तो टेन तक का क्यूब तो आप कैसे भी आता है, दो का क्यूब क्या हो गया, इसको इसको तो आप नॉर्मली दो टू का क्यूब कितना हो गया एट, फोर का क्यूब कितना हो गया सिक्सटी, सिक्स का क्यूब कितना हो गया टू वन सिक्स, सिक्स के बाद क्या आएगा एट, एट का क्यूब क्या हो गया पांच सौ बारह, दस का क्यूब कितना हो गया एक हजार। आप इस सबको ऐड कर दीजिए, आपका आंसर निकल गया। लेकिन ये दस तक था तब तब ना, यहाँ रहता चालीस तक, तब यहां तक रहे साठ तक, तब तब तो आप ऐसे नहीं करेंगे, ये तो गड़बड़ा जाएगा, है ना। अब इसको बनाओगे कैसे, आप वो ध्यान से देखो, इसको बनाओ कैसे, ध्यान देखिए। इसमें आपको टू का क्यूब कॉमन लेना है, टू सब में आ रहा है, टू का क्यूब कॉमन लीजिए, तो टू का क्यूब कॉमन ले लीजिए। जो चीज आप कॉमन लेते हैं उसी से बारी बारी से डिवाइड करके जो आता है उसी को आप अंदर में रखते हैं, इतना तो आपको पता होगा। तो टू का क्यूब कॉमन लिया, तब इसको डिवाइड कीजिए, टू वन जा टू, वन का क्यूब, टू टू जा फोर, टू का क्यूब, टू थ्री जा सिक्स, दो तिया छह, क्यूब लास्ट में क्या आ जाएगा दो पंचे दस, फाइव का।
कॉमन लेने से किसी चीज पर कोई फर्क नहीं पड़ता है, सिर्फ चीजें क्लियर हो जाती है। मैथ में कॉमन का क्या महत्व है? कहीं आप किसी चीज को कॉमन ले लेंगे, क्या महत्व है उसका मैथ में? कोई पूछे कॉमन क्यों लिया गया मैथ में? मैथ में कॉमन से लेने से कोई चीज पर प्रभाव नहीं पड़ता, सिर्फ चीजें क्लियर हो जाती है, इतना ही फर्क पड़ता है। आपको एक सुविधा वाला मोड में ला देगा उस चीज को। कॉमन का और कोई महत्व नहीं है मैथ के अंदर, चीजों को आसान बनाने के लिए क्या आता है, फर्क क्या पड़ा। फिर इसको अगर आप मल्टीप्लाई करोगे तो फिर बात तो वही है ना, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू फाइव जा टेन, चीजें वही।
मल्टीप्लाई करेंगे पावर
क्या? हाँ तो तभी तो ये आएगा ना।
टू की क्यूब को टू की क्यूब से जब मल्टीप्लाई करेंगे
हाँ तो टू के क्यूब को वन से क्यूब से मल्टीप्लाई करेंगे, हाँ आ,
वो तो ठीक है, जब टू को जब टू से।
पावर की बात करें पावर
हाँ तो टू के क्यूब को टू के क्यूब से मल्टीप्लाई कीजिए तो कितना हो गया, आठ गुने आठ या टू का पावर सिक्स, तो कितना हो गया, चौसठ नहीं हो गया। क्लियर है? कोई डाउट है पूछ लीजिए। नहीं नहीं डाउट पूछना चाहिए। कुछ बच्चे सोच रहे होंगे कि यहाँ वन आएगा, one plus two plus three, नहीं नहीं, पावर वाले नंबर को पावर वाले नंबर से डिवाइड करोगे ना तो जितना पावर है वो भी अंदर में ही आता है। अगर आप यहाँ पे टू रखोगे, सपोज आप पढ़ो तो गुना करो तो ये हो गया आठ, आठ दूनी सोलह, लाना कितना है आपको चौसठ। कॉमन लेने से चीजों पे फर्क नहीं पड़ता है, सिर्फ सुविधाएं क्लियर आती है। कभी भी अगर यहाँ टू टू का स्क्वायर रहता और टू का स्क्वायर लेते तो अंदर फिर क्या आता, स्क्वायर का फॉर्मेट ही सीरीज बनेगा, सिंपल कभी नहीं बनेगा। क्लियर है? अब टू का क्यूब, टू का क्यूब कितना होता है एट। अब आप इसको गौर से देखो इस सीरीज को, ये किसकी सीरीज है, नेचुरल नंबर का क्यूब, प्राकृतिक संख्या का घन, है ना। वन का क्यूब, टू का क्यूब, थ्री का क्यूब, डॉट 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 फाइव तक का क्यूब। तो इसका, इसका तो फॉर्मूला भी बताया था, n into n plus one upon में टू का होल स्क्वायर। अब आप एन क्या रखोगे, यहाँ पे फाइव रखो, तो रख के आप यहाँ पे रख दीजिए फाइव इंटू सिक्स अपॉन में टू का होल स्क्वायर, दो से दो तिया छः, आठ, पांच तिया पंद्रह, मैं डायरेक्ट करूं पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस, इसको गुणा करोगे सोलह पच्चीस अट्ठाईस दो सौ अट्ठारह सौ इसका आंसर है। आई बात समझ में? क्लियर है? कैलकुलेशन बढ़िया रखना है, जिनका कैलकुलेशन अच्छा नहीं है थोड़ा दो चार घंटा एक्स्ट्रा घर में पढ़िए, ठीक है ना। जब भी आपको इवन नंबर का क्यूब का सीरीज आए तो आपको क्या करना है, फट से उसमें टू का क्यूब कॉमन लेना है। जैसे ही आप कॉमन ले लोगे अंदर में क्या जाएगा, नेचुरल नंबर का क्यूब आ जाएगा। नेचुरल नंबर की क्यूब का फॉर्मूला आपको है, ठीक है। मैंने आपको स्टार्टिंग बताया था ना कि जब भी सीरीज अलग अलग आए आपको खाली कॉमन लेना है, जब भी क्लियरिटी नहीं हो कॉमन ले लीजिए, अंदर अपने आप उन तीनों में से एक में कोई आ जाएगा। ये तीन ही टाइप के होते हैं। क्लियर है? कंप्लीट। अब मान लीजिए एक मैं क्वेश्चन देता हूं, देखिए नेक्स्ट मान लीजिए क्वेश्चन है टू का क्यूब प्लस फोर का क्यूब प्लस सिक्स का क्यूब डॉट डॉट डॉट, मान लीजिए ट्वेंटी तक का क्यूब दे दिया, थर्टी तक का क्यूब दे दिया, अरे कोई भी दे दिया फोर्टी तक। आपका पहला काम क्या है इसमें, पहला काम क्या है, टू का क्यूब फट से कॉमन ले लो। तो टू का क्यूब जैसे ही आप कॉमन लोगे तो अंदर में क्या आ जाएगा, नेचुरल नंबर का क्यूब, वन का क्यूब, टू का क्यूब, थ्री का क्यूब, डॉट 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 टेन तक का क्यूब। तो टू का क्यूब क्या हो गया, एट। ये देखो नेचुरल नंबर का क्यूब है ये, आप कितनी बार निकाले हो, दस का क्यूब निकाले हो कि नहीं, पचपन का स्क्वायर आया था तीस पच्चीस, याद है। तो बस यहाँ मैं डायरेक्ट लिख दूं तीस पच्चीस इसका सोल्यूशन, इसको सॉल्व करोगे तो कितना आएगा, तीस पच्चीस हो गया, आठ त्रिक चौबीस सौ पच्चीस अट्ठे दो सौ चौबीस हजार दो सौ इसका आंसर आएगा। कैलकुलेशन बढ़िया रखो, क्लियर है ना, कोई दिक्कत तो नहीं। देख लीजिए आपका क्या क्या कंप्लीट हो गया, नेचुरल नंबर कंप्लीट, अब अगला इवन नंबर भी कंप्लीट, सम संख्या भी कंप्लीट, अब अगला क्या बचा, विषम संख्या यानी कि ऑड नंबर। नेक्स्ट देखिए ऑड नंबर का one plus three plus five plus dot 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 N तक, जबरदस्त आपको मैं ट्रिक देता हूं, एक सेकेंड में आंसर निकालोगे। आपको क्या करना है यहाँ पे एन प्लस वन अपॉन में टू का होल स्क्वायर कर देना है। जो लास्ट नंबर यहाँ पे होगा उसमें एक जोड़ देना, दो से भाग करके स्क्वायर कर देना, आपका आंसर निकल जाए। आई बात समझ में, ठीक है। अब इसका स्क्वायर भी तो होगा, इसका भी स्क्वायर लिख लीजिए, वन का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, फाइव का square, dot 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 N तक का स्क्वायर। अब आप देखिए यहाँ पे विषम संख्या के यानी कि ऑड नंबर के स्क्वायर का वही फार्मूला होता है जो इवन नंबर के स्क्वायर का फार्मूला होता है, दोनों सेम सीरीज बनाती है। इवन नंबर के स्क्वायर का क्या फार्मूला लिखा है देखो, एन इंटू सेम उतार दो वहीं पे, n into n plus one into n plus two upon में six, same as it is. खाली सीरीज क्या होगी अलग अलग, एक होगा इवन का एक होगा ऑड का, लेकिन दोनों के कॉन्सेप्ट क्या होंगे सेम। आपको एक इसमें टॉपिक पढ़ना है, अभी तो बहुत सारी चीजें बाकी है, सतत संख्या पर आधारित प्रश्न, problem based on consecutive number, ठीक है, आएगा शायद नेक्स्ट क्लास में पढ़ाऊंगा इसका, उसमें भी इसका काम आएगा, आपको और क्लैरिटी आ जाएगी, ठीक है, क्लियर है। अब मान लीजिए आपको मैं क्वेश्चन दे रहा हूं, यहाँ पे एन क्या लेंगे, लास्ट नंबर, एन क्या है यहाँ पे, अंतिम संख्या, लास्ट नंबर। अब जैसे मैं क्वेश्चन दिया आपको one plus three plus five plus dot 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 nineteen तक सॉल्व करना है, कितना होगा, डायरेक्ट रखिए उन्नीस प्लस एक बीस, बीस का आधा दस, दस का स्क्वायर सौ, इसका आंसर कितना आएगा हंड्रेड। एक सेकेंड में आप बना सकते हो। आपको क्वेश्चन दे दिया one plus three plus five plus dot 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 sixty nine, कह रहा है बताओ क्या होगा, sixty nine plus one, direct में रख रहा हूं सेवेंटी, सेवेंटी का हाफ थर्टी फाइव, थर्टी फाइव का स्क्वायर, ट्रिक बताया था बारह पच्चीस, वन टू टू फाइव।
क्लियर है ना? चलिए नोट कर लीजिए। अगर वहां पे स्क्वायर वाली सीरीज रहेगी तो आपको कौन सा फॉर्मूला लगा देना है, ये वाला रखना है। क्लियर है? अगर यही अभी मैं इसी क्वेश्चन को चेंज कर यहाँ कर दिया वन का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर, डॉट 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 नाइनटीन तक का स्क्वायर। तो अब आप एन लोगे कितना, नाइनटीन, रखोगे किस वाले में, इस वाले में, नाइनटीन ट्वेंटी ट्वेंटी वन अपॉन में सिक्स, काट दीजिए, आंसर आ जाए। अब आप नीचे लिखो एक नोट, विषम संख्या का घन नहीं होता है। देयर इज, आपको मन में आया होगा ना कि इसका क्यूब क्या हुआ, तो there is no cube of, there is no cube, sorry there is, there एक मिनट रुक जाइए, विषम संख्या का घन नहीं होता है, there is no cube of odd number series, there is no cube of odd number series. अब आप गौर कीजिए, सम संख्या का घन कैसे निकाल लेते हैं, इवन नंबर का क्यूब कैसे निकाल लेते हैं, क्योंकि उसमें टू कॉमन आ जाता है। अब विषम संख्या टू से कटेगा नहीं कटेगा ना, तो इसका सीरीज ही नहीं बनेगा, इसकी सीरीज बनती भी नहीं है। आई बात समझ में, क्लियर है? आप अगर नाइन्थ टेंथ में मैथ पढ़े होंगे तो एक आपको टॉपिक पढ़ाया गया होगा, आप याद होगा तो एक टॉपिक आप पढ़े होंगे एपीजीपी, याद है? APGP HP, arithmetic progression, geometric progression और हार्मोनिक प्रोग्रेशन पढ़े हैं, है ना? तो आप इस सारे क्वेश्चंस को वहां से भी निकाल सकते हैं, लेकिन उसमें क्या होता है ना, बहुत हैवी होता है। उसमें क्या निकालते हैं, एन निकालते हैं। अगर आपको याद आ रहा होगा तो, नहीं याद आ रहा है तो जाने दीजिए, उसकी जरूरत नहीं है, मैं यूज खत्म कर दिया हूं, आपको बहुत जबरदस्त तरीका बता दिया हूं। एपीजीपी मैंने टॉपिक ही खत्म कर दिया है, उस टॉपिक का सारा क्वेश्चंस मैंने इसे बनवा दिया, इससे बना लोगे आप। अगर आप पढ़े होंगे तो बहुत हैवी तरीके से निकलता है। उसमें पहले टी एन निकालते हैं, हाँ कॉमन डिफरेंस निकालते हैं, फिर टी एन निकालते हैं लास्ट टर्म, और फिर फॉर्मूला लगाते हैं टी एन बराबर, याद है फॉर्मूला, एस एन का फॉर्मूला लगाते हैं, N by two into T N minus one upon में टू निकालते हैं। उतना कौन निकालने होता है। और तीन तरह की सीरीज उसमें भी होती है, arithmetic प्रोग्रेशन, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन और हार्मोनिक प्रोग्रेशन, समांतर श्रेणी, गुणोत्तर श्रेणी और हरात्मक श्रेणी, हिंदी में भी बोल दिया हूं, आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, सारे क्वेश्चंस आपको यहां से सॉल्व हो जाए। यहां तक क्लियर है, कोई दिक्कत तो नहीं? देख लीजिए तीनों सीरीज क्लियर है। अब देखिए अभी तक जो आप पढ़े हैं ये इस टॉपिक का बेसिक पार्ट था। क्या था ये? बेसिक पार्ट। अगर आप यहां तक समझ गए तो अब इसमें कितना भी हार्ड से हार्ड क्वेश्चन क्यों नहीं पूछे, अगर आपको इतना आ गया है तो आप कोई भी क्वेश्चन आप बनाए, बेस आपका क्लियर है। अब जैसा भी क्वेश्चन पूछेगा अब आप दिमाग लाएंगे। अब देखो, आप गौर करो सारे क्वेश्चन पर। अभी तक मैंने जो भी क्वेश्चंस आपको दिए हैं अभी तक इस टॉपिक के सारे क्वेश्चंस कहां से हैं? स्टार्टिंग से। अब देखिए एक बार गौर से देखिए, सारे क्वेश्चंस कहां से हैं? स्टार्टिंग से, वन से। नेचुरल नंबर है तो वन से, इवन नंबर है तो टू से, और फिर ऑड नंबर है यानी कि विषम संख्या है तो वो भी वन से। अब इसमें क्या है? टाइप्स ऑफ क्वेश्चन, हेडलाइन लिख लो ऊपर में, लिखो टाइप्स ऑफ क्वेश्चन।
प्रश्नों के प्रकार, एक बार बच्चा एक पूछ दिया था, sir types of question Hindi में बोल दीजिए, धरा हुआ है हिंदी, कुछ बच्चे हिंदू को लेके धरा हुआ रहता है, थोड़ा सा सुधार कीजिए, वहां लैंग्वेज से कोई मतलब नहीं है। प्रश्नों के प्रकार ऐसे हिंदी हिंदुस्तान से जा रही है। अब कहीं भी आप देखेंगे एक छोटा सा बिस्किट का भी पैकेट लेंगे तब उसमें हिंदी में नहीं लिखा रहता है बिस्कुट, तेल, ऑयल लिखा रहता है, लिखा रहता है। जनरेशन बदल रहा है, इंटरनेशनली लैंग्वेज स्प्राइड हो रहा है, फैल रहा है, है ना। तो हिंदी तो जा रही है, हिंदुस्तान से हिंदी खत्म होते जा रही है। एक आध एग्जाम में वो पूछता है, बच्चा उसको भी इग्नोर कर देता है। नहीं, अभी जीडी में हिंदी इंग्लिश दोनों है, तो एक आध ही बच्चे जो हैं सो हिंदी से बैठते हैं, जो यूपी बिहार से होंगे उनकी कमजोर थे, बाकी सब का रहा इंग्लिश इंग्लिश लेंगे, तो वो चीज़ें जा रही है, ठीक है। अब क्या है आपका टाइप्स ऑफ क्वेश्चन। अब इसमें क्वेश्चन आएंगे बीच से, अब ध्यान से देखना, बीच से। जैसे मैंने क्वेश्चन दिया आपको यहाँ पे 11 plus 12 plus 13 plus dot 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 40 तक आपको कहा सॉल्व करने के लिए, ठीक है। 11 plus 12 plus 13 plus dot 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 40 तक सॉल्व करना। एक क्वेश्चन मैं सॉल्व करता हूं, अगला क्वेश्चन आपको सॉल्व करना, ठीक है। अब देखिए, पहले आप समझ लेंगे, जब भी कोई क्वेश्चन बीच से आए तो आपका पहला काम है सीरीज को पहचानना। जब भी कोई क्वेश्चन बीच से आए तो आपका पहला काम क्या है, सीरीज को पहचानना। तो बहुत ही सिंपल सी बात है, सीरीज तो तीन ही होगा, या तो नेचुरल नंबर का होगा, या तो इवन नंबर का होगा, या ऑड नंबर का होगा, प्राकृतिक संख्या का या सम संख्या का या विषम संख्या। उस सीरीज को पहचान लेना और उसका वो फार्मूला आपको यूज करना है। इसमें आपको करना क्या है कि जब ये तो बीच से है, तो जब बीच से आ जाए क्वेश्चन तो सीरीज को पहचान करके आपको पहले लास्ट नंबर का योग निकाल लेना है। जैसे लास्ट नंबर का आप निकाल है ना ऐड एन लेकर के, वही फार्मूला यूज करके आप निकालना है। अब इसमें क्या करना आपको, एक बार एक बार इसके पीछे वाले नंबर का भी योग निकालना पड़ेगा और दोनों को निकाल के माइनस कर दोगे, आपका आंसर आ जाएगा। फिर एक बार आप सुनिए, जब भी कोई क्वेश्चन बीच से आए तो आपका पहला काम है सीरीज पहचानना। सीरीज पहचान करके वो फार्मूला यूज करके लास्ट नंबर का जैसे अभी तक निकालते हैं एन लेकर के, वैसे ही आपको लास्ट नंबर का निकालना है। इसमें खाली आपको एक्स्ट्रा एक बार इसके पीछे वाले नंबर का निकाल लेना है और दोनों को निकाल करके माइनस कर देना, आपका आंसर आ जाएगा। जैसे मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व कर रहा हूं, आप पहचानिए सीरीज किसकी है, नेचुरल नंबर। नेचुरल नंबर किसका है, सिंपल। नेचुरल में तो तीन होते हैं ना, सिंपल, स्क्वायर और क्यूब। तो क्या है, सिंपल है, तो सिंपल का क्या फार्मूला था, n into n plus one by two, ये फार्मूला है। अब रखिए 40, डायरेक्ट रख रहा हूं, 40 गुने इकतालीस बट्टे में दो, 820। अब इसके पीछे वाले नंबर का निकालते हैं, 11 का पिछला क्या होगा, 10। 10 का तो कितनी बार निकालोगे, 55 आया है, इसे याद हो जाता है। वही तो बोलता हूं practice makes a man perfect. जब बार बार बनाने लगोगे आधी से ज्यादा चीज, बेसी चीजें माइंड में छप जाती है। तो एन का यहाँ निकाले तो फिर भी निकालते, यहाँ 10 लोगे तो 10 गुने ग्यारह बटे दो, कितनी बार हम निकाले हैं, कितना आया 55। इसी 55 को आपको इसमें से क्या करना है, माइनस करना।
आई बात समझ में? सेवन सिक्स फाइव, ये आपका आंसर है। जब भी बीच वाले सीरीज आए आपको ऐसे ही करना है, आपको समझना है तो एक बार समझ लीजिए। देखिए हमारे पास जो फॉर्मूला होता है वो तो स्टार्टिंग से होता है, तो हम क्या करते हैं एक से लेकर के चालीस तक का निकालते हैं और उसमें से एक से लेकर के दस तक का माइनस कर देते हैं, तो बीच में यही ना बच जाता है। और जिनको नहीं समझ में आया तब समझ लीजिए बीच वाले में लास्ट वाले का निकालेंगे, इसके पहले वाले का निकालेंगे और दोनों को माइनस कर देंगे। आया समझ में? आया समझ में? देख नया बना के देखिए, क्वेश्चन बना के देखिए, ठीक है। क्वेश्चन लिखिए twenty one, twenty three, twenty five dot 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 fifty nine तक सॉल्व करके देखिए। क्वेश्चन है twenty one plus twenty three plus twenty five dot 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 fifty nine तक, बताइए इसका आंसर कितना है। आठ सौ, एट हंड्रेड। देखिए सब लोग, मैं पाँच दस सेकेंड का और टाइम देता हूं। कितना आया? आठ सौ। आठ सौ आया ना, एकदम सही है। देखिए एक बार आप जिनको दिक्कत हुई देखो, आप गौर से देखो, पहले सीरीज पहचानो, सीरीज किसकी है, सीरीज किसकी है, ऑड नंबर की, विषम संख्या। विषम संख्या का क्या है, सिंपल। तो विषम संख्या के सिंपल का क्या फॉर्मूला लिखा था, N by N plus one by two का होल स्क्वायर। तो फिफ्टी नाइन है, फिफ्टी नाइन प्लस वन कितना हुआ, सिक्सटी, सिक्सटी का हाफ कितना हो गया, थर्टी, थर्टी का स्क्वायर कितना हो गया, नाइन हंड्रेड। अब आप इसका पिछला क्या लोगे, बीस, यही गलती किए होंगे जिनको नहीं बना होगा, बीस का भी नहीं लोगे, ट्वेंटी का भी लोगे। आप सीरीज देखो किसकी है, ये ऑड नंबर की सीरीज है ना, विषम संख्या की। तो विषम संख्या चाहिए तो इक्कीस का पिछला क्या आएगा, उन्नीस ना, विषम संख्या में दो दो का गैप होता है। पच्चीस का पिछला क्या है, तेईस, तेईस का पिछला क्या है, इक्कीस, तो इक्कीस का पिछला क्या होगा, उन्नीस ना। बीस कहां से आएगा विषम संख्या की सीरीज में, ऑड नंबर में बीस आता है नहीं ना आएगा, उन्नीस, उन्नीस लो तो उन्नीस का कितना हो जाएगा, उन्नीस प्लस एक बीस, बीस का आधा दस, दस का स्क्वायर सौ निकाला भी था मैं, तो सौ इसमें से आप माइनस कर दो, कितना आएगा आंसर, आठ सौ, एट हंड्रेड आपका आंसर। क्लियर है? कोई भी क्वेश्चन बना लेंगे, देख लीजिए जहां दिक्कत है, कंप्लीट ना, ठीक है। क्वेश्चन कैसे भी पूछ सकता है। देखिए अगला क्वेश्चन नेक्स्ट आपको पूछा, ध्यान से देखिए, अभी बहुत सारी चीजें हैं इसमें। आपको क्वेश्चन पूछ दिया वहां पे <clears throat> पांच दस पंद्रह डॉट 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 चार सौ तक कहा सॉल्व करने के लिए।
अब आप एक चीज समझो, फिर मेरे शब्दों को गौर से समझना, ठीक है। देखो, अगर पूरे मैथ में अगर आपको कभी भी सीरीज को ऐड करने वाला क्वेश्चन आ गया हो, अगर पूरे मैथ में, अगर आपको पूरे मैथ की बात कर रहा हूं, थोड़ा दिमाग को खुला खोल करके रखिए, ओपन, ठीक है ना। हाँ, ये नहीं कि खोली नंबर चार, गली नंबर चार, संत नगर, मुथूट फाइनेंस कोचिंग में फ्लैट नंबर एक सौ ग्यारह में बैठे हैं, माथा को छोटा किए हैं। माथा को छोटा नहीं, बड़ा करना है, फैलाना है। आदमी घर में ही रहता है, समाज में रहता है, लेकिन ब्रह्मांड को खंगाल लेता है। तो थोड़ा माइंड को विस्तृत कीजिए। पूरे मैथ में अगर कहीं भी सीरीज को जोड़ने के लिए अगर आपको क्वेश्चन आया हो, सीरीज को सॉल्व करने के लिए, ऐड करने के लिए, तो आप समझ जाना कि क्वेश्चन इसी टॉपिक से पूछा गया है। अब आपको दिमाग लगाना पड़ेगा, कभी सीधा पूछेगा, कभी घुमा, लेकिन बनेगा यहीं से, दिमाग लगाओ इसमें। अब अब देखो, अब ये किसकी सीरीज है? है नेचुरल नंबर की सीरीज। हाँ, मैं पूछा हो, मेरा प्रश्न सुनिए, मेरा क्वेश्चन ये किसकी सीरीज है? किसी की सीरीज नहीं है ये, खुल के बोलिए ना, शर्मा क्यों रहे हैं? किसी की सीरीज नहीं है ये। नेचुरल नंबर में कितने की गैपिंग होती है? इसमें कितने की गैपिंग है? कोई चीज समझेंगे ना, एकदम खुल के समझना पड़ेगा, नहीं तो आगे दिक्कत होगी। आपको कोई पूछे कि किसकी सीरीज है, तो किसी की सीरीज नहीं है ये। नेचुरल नंबर की कहां सीरीज है? नेचुरल नंबर तो एक एक का गैप होता है, इवन नंबर में दो दो का गैप होता है, वो दो से कटता है, और नंबर में भी दो का ही गैप होता है, वो दो से नहीं कटता है। तीन ही तो सीरीज होती है। ये सीरीज किसी की नहीं है। अभी सीरीज बनेगी तो आप लोगों पहले कॉमन, जैसे ही किसी की सीरीज नहीं हो तो कॉमन लोगे फाइव। अब जैसे ही कॉमन लोगे तो यहाँ क्या आएगा, डिवाइड करके अंदर में रखेंगे, भाग देके, तो one plus two plus three dot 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 eighty. Clear है? अब ये हो गया फाइव। अब अंदर में क्या बनाइए, नेचुरल नंबर का सीरीज है ये सिंपल का। इसका फॉर्मूला क्या होता है, n into n plus one upon में टू। अब आप एन क्या लोगे यहाँ पे, एट्टी रखो यहाँ पे, कैलकुलेशन अच्छा रखना, एट्टी एट्टी वन अपॉन में टू। अब आप इसको सॉल्व करो। आई बात समझ में? क्लियर है? कितना आंसर आया है, सोलह सौ। क्लियर है ना, सिक्सटीन हंड्रेड, सोलह सौ दो।
सोलह दो सोलह दो सौ।
ये कितना हो गया, चालीस, चालीस पाँच से दो, दो हजार आठ दूनी सोलह, हाँ सोलह हजार दो सौ चालीस हो गया ना। और चालीस गुना करेंगे दो हजार आठ पंचे चालीस, आठ दूनी सोलह, दो हजार, ठीक है। कैलकुलेशन बढ़िया रखना है, क्लियर है। कोई भी क्वेश्चन अगर ऐड करने के लिए आया हो सीरीज, तो आप समझ लेना कि इसी टॉपिक से है, थोड़ा बहुत आप दिमाग लगाओगे, ठीक है। कंप्लीट है, देख लो आप। एक क्वेश्चन आप बना के देखिए, अगला एक क्वेश्चन आप बना के देखिए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन लिख रहा हूं। सेवन का स्क्वायर, फोर्टीन का स्क्वायर, ट्वेंटी वन का स्क्वायर, डॉट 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 सेवेंटी का स्क्वायर। एक बार में एग्जैक्ट आंसर बताओ फटाक से। क्वेश्चन कैसे भी पूछ सकता है, आपका प्रेजेंस ऑफ माइंड बहुत ही बेटर रखना है।
क्लियर है? कितना आंसर आया? अठारह हजार आठ सौ पैंसठ। और देखिए एक सौ सात अस्सी। मैं जानबूझ के थोड़ा डाटा आपको हैवी दिया हूं, आप ध्यान से देखिए, घबराइए मत।
अठारह हजार आठ सौ पैंसठ।
अठारह हजार आठ सौ पैंसठ। कितना स्क्वायर कॉमन लियो आप? सात का स्क्वायर। अंदर में क्या आ गया? वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, डॉट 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 टेन तक का स्क्वायर। अब सात का स्क्वायर कितना हो गया? उनचास। और ये क्या है? ये किसकी सीरीज है? नेचुरल नंबर का स्क्वायर का। तो यहाँ पे एन क्या लोगे? टेन। और नेचुरल नंबर के स्क्वायर का क्या फॉर्मूला लिखाया था? N into N plus one into two N plus one upon में सिक्स, ये था फॉर्मूला। अब यहाँ एन के बदला में टेन रखो आप, टेन, टेन प्लस वन इलेवन, और टेन टू जा ट्वेंटी प्लस वन, यानी कि हो गया इक्कीस बट्टे में छह। आई बात समझ में? क्लियर है? अब आप इसको सॉल्व कर दो तो कितना आएगा? अठारह हजार आठ सौ पैंसठ। कोई भी क्वेश्चन कर लेंगे, कैसे अब सीरीज बनाएगा तो ठीक है। हाँ, ऐड करने वाला आ जाए, समझ जाना यहीं से, थोड़ा बहुत घुमा फिरा देता है, अपना प्रेजेंस सब अच्छा रखना माइंड, कोई भी क्वेश्चन आप बना सकते हैं, ठीक है। अब इसमें लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, भाषा में लिखा रहेगा शब्दों में। जैसे देखिए क्वेश्चन लिखिए, आप ही लोग लिखिए क्वेश्चन लिखिए, बीस और लिखाऊं क्वेश्चन ना, पहले आप ये लिखिए क्वेश्चन, बीस और साठ के बीच आने वाली सभी सम संख्याओं का योग ज्ञात करें। आप क्वेश्चन को गौर भी करते जाना, समझते भी जाना। To find out the sum of all the even numbers, all the even numbers lying between twenty and sixty, बीस और साठ के बीच आने वाली सभी सम संख्याओं का योग ज्ञात करना है। To find out the sum of all the even numbers lying, L Y I N G, lying between twenty and sixty. अब देखिए आप यहां पे जब भी वहां पे लैंग्वेज में हो तो आपको लैंग्वेज में होगा तो आपको क्या कर लेना है, सीरीज में कन्वर्ट कर लेना है। तो 20 और 60 के बीच आने वाली सभी सम संख्या, तो 20 और 60 के बीच ना, 20 एंड 60 के बीच ना, तो ना तो आपको 20 लेना है ना 60 लेना है, 20 बीच में लेना है, तो कहां से लेंगे, 22, 24, 26, 26 डॉट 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 कहां तक, 58 हो गया। अब ये सीरीज किसकी है, इवन नंबर का, ये कहां से आया है, बीच से आ गया है, तो क्या करोगे, फार्मूला यूज करके इसका योग निकालोगे और इसके पीछे वाले का योग निकालोगे, और दोनों को क्या करोगे आप, माइनस करोगे। इसका पिछला कितना लोगे, 20, 19 मत लेना क्योंकि सम संख्या की चीज है, इतना माइंड रखना है आपको अच्छे से, क्लियर है। अब देखिए इसी में क्वेश्चन कहेगा, अगला लिखिए क्वेश्चन। अभी आप घर पे सॉल्व करोगे, होमवर्क है, अब यहां नहीं, ये आपका होमवर्क जा रहा है, ठीक है। अगला लिखिए क्वेश्चन, लैंग्वेज घुमाता है। देखिए अब वहां क्वेश्चन ये कह देगा कि 20 से 60 तक आने वाली सभी सम संख्याओं का योग ज्ञात करें। To find out the sum of all the even numbers from 20 to 60। Language को समझिए, 20 से 60 तक आने वाली सभी सम संख्याओं का योग ज्ञात करें। To find out the sum of all the even numbers from 20 to 60। तो अब कह रहा है 20 से 60 तक, तो अब आप क्या सीरीज बनाओगे, 20 भी लोगे और 60 भी लोगे, 60 तक जाओ इसको लेके 60 तक। अब ये सीरीज 20 से आ गया है तो इसका योग निकालोगे 60 का, अब इसमें इसके पिछले वाले का निकालोगे तो पिछला वाला यहाँ क्या लोगे, 18 यानी कि 18 लोगे। फॉर्मूला करके यूज करो, लैंग्वेज को समझ लेना है। कभी कभार क्वेश्चन आपको ऐसे भी पूछ देगा, ध्यान सुनिएगा, कहेगा 20 और एक ही डाटा को बार बार कोई 40 60, 40 90, 50 100 कोई भी दे देगा। अब वहां क्वेश्चन पूछ देगा 20 और 60 के बीच आने वाली सभी विषम संख्याओं का योग ज्ञात करें। To find out the sum of all the odd numbers lying between 20 and 60। तो आप समझोगे सीरीज तो 20 का कह रहा है, 20 और 60, लेकिन आपको और पूछ रहा है, तो गौर करो 20 और 60 के बीच में ऑड नंबर का सीरीज क्या बनेगा, कहां से जाएगा, 21 से, 21, 23, 25, 60 के बीच तो कहां जाएगा, 50। क्वेश्चन कैसे भी पूछ सकता है, क्वेश्चन हजार टाइप से बनते हैं, कॉन्सेप्ट क्लियर है, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। अब माथा, दिमाग, दिल, गुर्दा, किडनी सबके साथ यहां हो तो मैं पहले क्लियर बोलता हूं भाई, झूठ वाली कोई बात नहीं है। मैं हजार बार बोल चुका हूं कि सब चीजें आसान नहीं होती है, जितना अच्छा लगता होगा उतना अच्छा है नहीं है। 15 दिन बाद बाउंस चला जाएगा, लगेगा क्या था, कौन से संस्कृत का चौपाई पढ़ के गए थे 15 दिन पहले। तो इसको मेंटेन करना बड़ी बात होती है, वो आपका काम है, ठीक है। वो आप विश्वास के साथ आए हो तो जितना विश्वास के साथ आए उसे हजार गुना विश्वास के साथ मैं पढ़ाता हूँ।
आप नहीं पढ़ोगे उसकी हमारे पास कोई गारंटी नहीं है। हम अपना, हमें कोई दिक्कत हो तो आप क्लियरली बोल सकते हैं। क्लियर है? हाँ, पहले बोला आसान नहीं है, आपको भी अच्छा लगता होगा क्योंकि आप पढ़ रहे हैं, अभी ताजा ताजा है, मैं बोल रहा हूँ, हंसा बजा के दस तरह की चीजें होती है, क्योंकि जब आप घर पे इसको देखेंगे तो आप खुद अकेले होंगे। इसको मेंटेन करना बहुत बड़ी बात होती है, और करेंगे तो भगवान के घर में देर है अंधेर नहीं होता है। जो कर्मवादी पुरुष होते हैं उसके लिए कभी भी, हाँ हो सकता है भगवान आप परीक्षा ले रहे हो, है ना, यू यू तक देखते होंगे, रावण सब हजारों वर्ष में तपस्या करता था तब भी नहीं, तो वो चीजें तो है, वो हो सकता है। लेकिन अगर आप ईमानदारी से मेहनत करते हैं तो मेहनत रंग लाती ही लाती है। और वो आप आसपास के लोगों को देख लीजिए, जिसने मेहनत किया है वो सफलता पर पहुंचा हुआ है, ठीक है। और बहुत गरीब घर घर के लोग पहुंचे हुए हैं, है ना। कंप्लीट है ये, कैसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है। अब देखिए अगला क्वेश्चन लिखिए, क्वेश्चन को समझते जाइए, सारा घर पे सॉल्व करना नहीं, ये सब होमवर्क जा रहा है आपका। दो अंकों की सभी संख्याओं का योग ज्ञात करें। To find out the sum of all the two digit numbers. दो अंकों की सभी संख्याओं का योग ज्ञात करें। To find out the sum of all the two digit numbers. देखो बोला तो नहीं है ना, दो अंकों की सभी संख्याएं, तो जब भी सवाल में नहीं दिया रहे कि दो अंकों की कौन सी संख्या, तो आप समझ जाना नेचुरल नंबर की बात कर रहा है। जब भी वो इवन और ऑड वाला अगर सीरीज बनाएगा तो क्लियर लिखा रहेगा, नेचुरल नंबर को लिख भी देगा और नहीं भी लिखेगा। तो दो अंकों की सभी संख्याओं का योग याद करें, इसका मतलब क्या, सीरीज में बनाओ तो दो अंकों की सभी संख्या क्या होगी, दस, ग्यारह, बारह, डॉट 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 कहां तक, 99 तक। अगर इसी क्वेश्चन को ये ऐसे पूछ देता कि दो अंकों की सभी प्राकृत संख्याओं का योग बताएं, to find out the sum of all the two digit natural numbers, तब भी क्वेश्चन क्या बनता है, यही बनता। कभी कल नेचुरल नंबर को लिख देगा और कभी कल नेचुरल नंबर को नहीं लिखेगा। कभी कल क्वेश्चन ऐसे पूछ देता है, दो अंकों की सभी धनात्मक पूर्णांकों का योग ज्ञात करें, तीन अंकों की सभी धनात्मक पूर्णांकों का योग ज्ञात करें, to find out the sum of all the three digit positive integers. तीन अंक में आ गया तो तीन अंक कहां से लेगोगे, सौ, एक सौ एक, एक सौ दो, कहां तक, नौ सौ निन्यानवे तक। अब जब भी थ्री डिजिट वाला पूछेगा कैलकुलेशन बहुत हैवी हो जाएगा, सावधानी से बनाना क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन लिखिए, नेक्स्ट, दो अंकों की सभी सम संख्याओं का योग ज्ञात करें, to find out the sum of all the two digit even numbers. दो अंकों की सभी सम संख्याओं का योग ज्ञात करें, to find out the sum of all the two digit even numbers. तो कहां से सीरीज बनेगी, सम संख्या दस, ten, twelve, fourteen, dot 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 कहां तक, 98 तक। ये सारा सीरीज कहां से है, बीच से है। अब इसको कैसे बनाएंगे, फार्मूला यूज करके लास्ट वाले का लेंगे और ठीक इसके पीछे वाले का लेंगे। इसका पिछला वाला क्या लेंगे, एट, आठ लेंगे, ठीक है। हाँ दस मत ले लेना, पीछे वाला लेना है, क्योंकि दस से तो पूछ ही रहा है कि दो अंकों की सभी संख्या। अगला, क्वेश्चन लिख रहे हैं ना सब, सबको अपना घर पे कर लीजिएगा। जानते हैं ये जो टॉपिक है आज, ये तो आप टॉपिक क्लियर होगा ही लगा, कैलकुलेशन इतना बेस्ट कर देगा आपको। इस टॉपिक से मैंने कैलकुलेशन बहुत अच्छा है। आप क्वेश्चन बनाएंगे कैलकुलेशन में एकदम धुरंधर बन जाओगे, कैलकुलेशन में एकदम धुरंधर बनना ही है। एक क्वेश्चन और लिखिए, दो अंकों की सभी विषम संख्याओं का योग ज्ञात करें। To find out the sum of all the two digit odd numbers. दो अंकों की सभी विषम संख्याओं का योग ज्ञात करें। To find out the sum of all the two digit odd numbers. तो ऑड नंबर की सीरीज कहां से बनेगी? 11 से, 11, 13, 15, डॉट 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 99। इसमें क्या करोगे? 99 का निकालोगे और ठीक इसके पीछे वाले का, इसका पिछला क्या लोगे? 9 लोगे और दोनों को माइनस करोगे, आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन कैसे पूछ सकता है, क्लियर है? अब आप ध्यान से सुनिए, अभी तो आप ये बेसिक मैथ में पढ़ रहे हैं, बीसीएम चल रहा है आपको। जब आप चैप्टर पढ़ेंगे, आपका सेकंड चैप्टर आएगा औसत। पहला चैप्टर क्या आएगा? अभी ये टॉपिक्स हैं, अभी आप क्या पढ़ रहे हैं? बेसिक कॉम्पिटिटिव मैथ, बीसीएम बोलते हैं इसको, बहुत बड़ा पार्ट होता है। तो अभी आप इसमें क्या पढ़ रहे हैं? टॉपिक। और आपका पहला चैप्टर होगा, पहला क्या होगा? रेशियो एंड प्रोपोर्शन, और दूसरा क्या होगा? एवरेज, यानी क्या औसत। तो अभी तो आप योग पढ़ रहे हैं, अब वहां पे यही चीज, तभी तो बोला कि ये कनेक्टेड होता है। अब वहां पे क्वेश्चन क्या पूछ देगा कि दो अंकों की सभी, अभी यहाँ क्या क्वेश्चन पूछा है कि दो अंकों की सभी संख्याओं का योग ज्ञात करें, to find out the sum of all the two digit, कहते हैं कि numbers. अब वहां क्या पूछेगा चैप्टर में कि दो अंकों की सभी सम संख्याओं का औसत ज्ञात करें, to find out the average of all the two digit even numbers, all the two digit numbers, all the two digit odd numbers. तो अभी आप क्या पढ़ रहे हैं? योग ऐड करना। अब वहां क्या पढ़ेंगे? औसत। यहीं से कनेक्टेड होता है। अगर आप ये सीख लिए तो वो दो सेकेंड में बनेगा, लगेगा भी नहीं दो सेकेंड, एक सेकेंड में बनेगा। लेकिन पहले आपको ये पता होना चाहिए, तो धीरे धीरे कोई चीज पढ़ेंगे, ठीक है। मैं हाईलाइट कर दिया हूं, कभी आप योग पढ़ रहे हैं, फिर वहां औसत पढ़ेंगे, एवरेज। क्लियर है? अब देखिए इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन लिखिए, अब थोड़ा ध्यान से देखना, लास्ट स्टेप है इसका, पूरा फुल टॉपिक कंप्लीट है, जीरो से उठाए हैं टॉप गियर तक ले गया हूं। कोई भी क्वेश्चन छूटे तो आप क्लास में लेके आ सकते हो, नौबत नहीं आएगी इसके बाद। अब मैं हमेशा ये कहता हूं, पढ़ते हैं तो ऐसे पढ़िए कि जिस टॉपिक को एक बार पढ़ लेते हैं उसमें से कोई गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए, चाहे वो एसएससी में टेंथ बेस का एग्जाम हो, चाहे वो ग्रेजुएशन बेस का एग्जाम हो। ये एटीट्यूड के साथ पढ़ना है ताकि आप निश्चिंत रहें। एक बार एक बार टाइम दीजिए बढ़िया से। अब इसमें क्वेश्चन पूछेगा, लिखिए। अब यहाँ थोड़ा थोड़ा सा आप ध्यान से देना पड़ेगा, टिपिकल होता है थोड़ा। प्रथम, प्रथम पचास, प्रथम पचास धनात्मक पूर्णांकों का योग ज्ञात करें। To find out the sum of first 50 positive integers. प्रथम 50 धनात्मक पूर्णांकों का योग ज्ञात करें। To find out the sum of first 50, five zero, first 50 positive integers. Positive integers मतलब नेचुरल नंबर, प्राकृतिक संख्या। तो प्रथम 50 धनात्मक पूर्णांकों का योग ज्ञात करना है, तो प्रथम 50 सीरीज में कन्वर्ट करो, क्या होगा, 1 plus 2 plus 3 plus dot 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 50 तक, क्योंकि ये तो नेचुरल नंबर बात कर रहा है, ये प्राकृतिक संख्या का है ना। एन कितना ले लेंगे, 50, और फॉर्मूला रख करके निकाल देंगे, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं होगी। अब अगला क्वेश्चन लिखिए, प्रथम, प्रथम द, लिखिएगा, प्रथम 10 सम संख्याओं का योग ज्ञात करें। It's a very very important question. प्रथम 10 सम संख्याओं का योग ज्ञात करें। To find out the sum of first 10 even numbers. ध्यान से समझना, प्रथम 10 सम संख्याओं का योग ज्ञात करें। To find out the sum of first 10 even numbers. अब गौर करो, तो प्रथम 10 सम संख्याओं का फर्स्ट 10 इवन नंबर्स, तो सीरीज में कन्वर्ट करो। तो पहली सम संख्या क्या होती है, 2, दूसरी सम संख्या सेकेंड इवन नंबर, तीसरी 6। इसका मतलब क्या कर रहा है क्वेश्चन, गौर से समझो। प्रथम 10, तो लास्ट वाली 10 में क्या हो जाएगी, 20। अगर आप एन यहां पे 10 लोगे तो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। क्वेश्चन को गौर से समझे, प्रथम 10, तो पहली है 2, दूसरी है 4, तीसरी है 6, इसका मतलब 10 में क्या हो जाएगी, डबल कर देंगे जितना पूछेगा। प्रथम 50 सम संख्याओं का योग ज्ञात करें, to find out the sum of first 50 natural numbers, तो लास्ट क्या हो जाएगा, 50 दूनी 100, एन क्या ले लोगे आप, 100। और यही आगे जब चैप्टर में पढ़ोगे तो यही पूछेगा प्रथम 50 सम संख्याओं का औसत ज्ञात करें। अभी आप योग पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो अब आप एन क्या ले लेंगे यहाँ पे, 20। आ, इसका फॉर्मूला तो बताया हूं, n by two into n by two plus one, इसमें रख दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। आई बात समझ में, क्लियर है? 110 आएगा ना, सॉल्व कर दिए, कर दिए तो ठीक है ना, 110, ठीक है, कंप्लीट। एक क्वेश्चन आप और लिखिए, प्रथम 25 सम संख्याओं का योग ज्ञात करें। To find out the sum of first 25 even numbers. प्रथम 25 सम संख्याओं का योग ज्ञात करें। To find out the sum of first 25 even numbers. कुछ बच्चा तो वही हल्ला कर लेता है, क्वेश्चन गलत है, क्वेश्चन गलत है, सम संख्या में 25 कैसे आ सकता है, 25 कैसे आ सकता है, एसएससी पर केस करेंगे, खंडहर बना देंगे, एसएससी को बर्बाद कर देंगे। क्वेश्चन क्या कह रहा है वो नहीं समझ पा रहा है। प्रथम 25 सम संख्या, एन 25 नहीं होगा यहाँ पे, एन क्या होगा, 50, प्रथम 25, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन एक और लिखिए, अगला, प्रथम 15 विषम संख्याओं का योग ज्ञात करें। To find out.
To find out the sum of first fifteen odd numbers, प्रथम पंद्रह, अब इसको ध्यान से देखना, प्रथम पंद्रह विषम संख्याओं का योग ज्ञात करें। To find out the sum of first fifteen odd numbers. अब देखिए यहाँ पे, तो पहली विषम संख्या क्या होती है? एक, पहली, ये पहली है ना। दूसरी क्या होती है? तीन। तीसरी क्या होती है? पांच होती है ना। तो लास्ट वाली निकालनी है, कौन सी निकालनी है? पंद्रहवीं। तो आप क्या करोगे, जौन सी निकालनी होगी फिफ्टीन, तो उसको क्या करोगे आप टू से मल्टीप्लाई करके माइनस वन कर देना। तो पंद्रह दूनी तीस, तीस में से एक गया उनतीस, तो पंद्रह में विषम संख्या क्या होगी? फिफ्टींथ ऑड नंबर क्या होगा? Twenty nine. इवन वाले में डायरेक्ट टू से डबल कर देना, मल्टीप्लाई कर देना, डबल कर देना, और ऑड वाले में निकालना हो तो टू से डबल करके वन माइनस कर देना, वो आप देख लो। जैसे आप यही देखो ना, तीसरी विषम संख्या क्या है? पांच, तो कैसे निकाले हो? तीसरी निकालना है थर्ड, इसको दो से गुना करो, तीन दूनी छह, और छह में से एक घटाओगे तो पांच। सम वाले में, इवन वाले में डायरेक्ट डबल किया जाता है और विषम वाले में डबल करके माइनस वन कर देना। तो लास्ट क्या निकला? ट्वेंटी नाइन। अब इसका फॉर्मूला लगा करके N plus one by two का होल स्क्वायर आप रख दीजिए, आंसर आ जाएगा दो सौ पच्चीस। निकाल भी लियो, नहीं सर एक सेकेंड का काम है। जब किसी काम में आप दिमाग ज्यादा लगा जाओगे ना तो काम क्या हो जाता है, बहुत आसान और बहुत कम समय में हो जाता है। दिमाग नहीं लगाओगे और चाहोगे कि शरीर से उस काम को करेंगे तो आपको मेहनत भी ज्यादा पड़ेगी और समय भी ज्यादा लगेगा। नहीं, वो चीजें होती है, जितना दिमाग जिस कार्य में लगाएंगे वो कार्य उतनी जो है ना सो पंक्चुअलिटी में आ जाती है। क्लियर है? ये क्वेश्चन कैसे भी पूछ सकता है, किसी भी तरीके से क्वेश्चन पूछ सकता है। एक क्वेश्चन आपको मैं और लिखाता हूं, इस पर लिखिए, पचास विषम पूर्णांकों का योग ज्ञात करें। To find out the sum of first fifty, first fifty odd integers, प्रथम पचास विषम पूर्णांकों का योग ज्ञात करें। To find out the sum of first fifty odd integers, प्रथम पचास तो कहाँ तक जाएगा? One plus three plus five plus dot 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 निन्यानवे तक, नाइन्टी नाइन तक। क्लियर है? अब फॉर्मूला रख देंगे तो निन्यानवे प्लस एक सौ, सौ का आधा कितना हो गया पचास, पचास के स्क्वायर कितना होगा पच्चीस सौ, इसका आंसर कितना आएगा पच्चीस सौ, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। ओरली बनेगा अगर आप पढ़े हैं तो। क्लियर है? कोई दिक्कत तो नहीं? कोई दिक्कत नहीं ना? हम कचमचा रहा है कि कब अब छुट्टी हो, हम्म। उब गया है कुछ, है ना? लेकिन बात यहीं तलक नहीं रुकती है।
यहाँ तक क्लियर है? रुक जाइए, पाँच मिनट और रुक जाइए। यहाँ तक क्लियर है ना? कोई भी क्वेश्चन आप बना लेंगे। अब ये टॉपिक आपका पूरी तरह से कंप्लीट है, जीरो से हीरो तक, ठीक है। लेकिन इसमें आपको क्वेश्चन बनाना बहुत जरूरी है। तो जो मैं होमवर्क में क्वेश्चन लिख रहा हूं, ठीक है, जिनको समझ में आ गया होगा पूरा टॉपिक, तो जाते ही क्वेश्चन पे टूट पड़ना, ठीक है। अगर आपको ये पूरा टॉपिक नहीं समझ में आया होगा तो पहले क्लास नोट को जाके देखना कि कहाँ गड़बड़ी हो। जब भी मैं होमवर्क में कोई भी क्वेश्चन देता हूं, ध्यान सुनिए, तो डायरेक्ट आप कभी भी होमवर्क को मत देखना, देखना तब जब आपका क्लास नोट पूरा क्लियर है आज का। अगर नहीं है तो पहले जाते ही क्लास में देखना कि आज क्या पढ़ाया गया था क्लास में, उसको जब तक क्लियरिटी नहीं हो तब तक होमवर्क को मत बनाना, नहीं तो अदरवाइज दिक्कत होगी और परफेक्शन भी नहीं आएगा। तरीका यही होता है, ठीक है। होमवर्क तभी टच करते हैं जब हमारा जो पढ़ाया गया वो क्लियर हो। तो लिखिए होमवर्क, और होमवर्क में कुछ बेहतरीन मैं क्वेश्चन दूंगा, अगर कोई दिक्कत होगी, ऐसे दिक्कत नहीं होनी चाहिए एक आध में, दिक्कत होगी तो आप बना ले, ठीक है। लिखिए क्वेश्चन, धाराधार साथ ही लिखते जाओगे। 22 है, 22 प्लस 24 प्लस 26, 60 तक। 2 का क्यूब प्लस 4 का क्यूब प्लस 6 का cube plus dot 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 30 तक का क्यूब सॉल्व करके लाना है, ठीक है। क्लियर करो। नेक्स्ट क्वेश्चन, पाँच प्लस दस प्लस पंद्रह प्लस डॉट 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 पाँच सौ तक, दस प्लस बीस प्लस तीस plus dot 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 one thousand तक, फाइव का स्क्वायर प्लस टेन का स्क्वायर प्लस फिफ्टीन का square dot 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 hundred तक का स्क्वायर।
पैंतालीस प्लस पचास, it's a very very important question जो मैं ये लिखा हूँ। पैंतालीस प्लस पचास प्लस पचपन प्लस डॉट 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 एक सौ पचास तक, it's a very very important question. Clear है? अगला फिफ्टी का स्क्वायर, इट्स अ वेरी, ये जो दोनों क्वेश्चन लिखा हो ना, मतलब अभी जो क्वेश्चन है बेहतरीन क्वेश्चन है, इसे बना के देखना, it's a very very important. Fifty का स्क्वायर, सिक्सटी का स्क्वायर, सेवेंटी का square, dot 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 two hundred तक का स्क्वायर। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला नोट कर लिया इसको ना, ठीक है। अगला क्वेश्चन लिखिए, one plus two plus three plus dot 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 fifty तक plus forty nine plus forty eight plus dot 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 three plus two plus one तक सॉल्व करके लाना। क्वेश्चन ठीक से लिखना, वन से बढ़ा हुआ है, लास्ट वन तक पहुंचा है, लिख लिया है, ठीक है। Next two plus four plus six, next question है, plus dot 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 sixty तक plus fifty eight plus fifty six plus dot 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 six plus four plus two तक सॉल्व करके लाना है। Next question, one plus eight plus twenty seven plus dot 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 eight thousand तक। Next question, three plus five plus seven plus dot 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 thirty three तक सॉल्व करके लाना है, ठीक है। यहाँ तक आप पहले क्वेश्चन लिखिए, दो क्वेश्चन और लिखना है, एक तो मैं यहीं लिख देता हूं, it's a very very important question. Question ना कैसे भी पूछ सकता है, ठीक है, कैसे भी मतलब कैसे भी। One minus two plus three minus four plus five minus six plus dot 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 one thousand तक, एकदम अपडेटेड क्वेश्चन है ये। अब बना के देखना बन जाएगा, थोड़ा दिमाग लगाना। कहता रहा एक एक क्वेश्चन अगर जीरो से हीरो तक बना दिया उस टॉपिक को, कुछ भी नहीं छूटेगा। ये मैंने कर दिया है, अब आपका काम कितना है, आप इसका मजा लेते हैं कि आप पढ़ते हैं, ठीक है। अब लास्ट क्वेश्चन एक और लिख के जाना जो मैं बोलूंगा, ठीक है। It's a very very important. सारे क्वेश्चन जब बन जाए तो लास्ट में क्वेश्चन आपको बना के लाना। लिखिए, बाकी नॉर्मल तो देने की जरूरत है नहीं। लिखिए क्वेश्चन, तीन से विभाजित होने वाली, it's a very very important question. सारे क्वेश्चंस बनाने के बाद तब आप ये लास्ट बनाना। तीन से विभाजित होने वाली दो अंकों की सभी संख्याओं का योग ज्ञात करना है। To find out the sum of all the two digit numbers that are divided by three.
तीन से विभाजित होने वाली दो अंकों की सभी संख्याओं का योग ज्ञात करना है। To find out the sum of all the two digit numbers that are divided by three. पहले सीरीज में कन्वर्ट कर लेना, उसके बाद बनाना, जबरदस्त क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए ये आपका पूरा टॉपिक कंप्लीट है, ठीक है। आज यही क्लास खत्म करते हैं।